तो हेलो गाइस, कैसे उम्मीद करता हूँ बड़े होंगे। गाइस ये है 2023 की न्यू Honda Shine 125 गाड़ी के अंदर अब आपको BS6 phase two वाला इंजन मिलता है, OBD2 sensor आपको गाड़ी के अंदर दिया जाता है। 2023 में क्या क्या बदलाव हुए हैं गाड़ी के अंदर, Features क्या क्या मिल जाते हैं, ऑन रोड Price कितना है, Mileage कितना देती है, टॉप स्पीड कितनी है, सारी डिटेल इस वीडियो में देने वाला हूँ, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखना। गाड़ी के फ्रंट में आपको ब्लैक कलर का वाइजर मिलता है जिसके ऊपर होंडा की ब्रांडिंग, उसके नीचे क्रोम का यूज़ किया है कंपनी ने। साइड में देखेंगे तो ग्रे एंड व्हाइट कलर की स्टिकरिंग का यूज़ किया है। इसका जो हेडलैम्प है वो आपको हेलोजन बल्ब का ही मिलता है। हेलोजन बल्ब के इंडिकेटर दिए जाते हैं जो कि नॉन फ्लेक्सिबल मिलते हैं आपको इस गाड़ी के अंदर। नीचे की तरफ आपको नंबर प्लेट के लिए जगह दी जाती है जो कि अंदर की तरफ आपकी नंबर प्लेट यहाँ पे इंस्टॉल होगी। गाड़ी का जो मडगार्ड है आपको और अदर गाड़ियों से काफ़ी ज़्यादा हैवी और चौड़ा यहाँ पे देखने को मिलता है। क्वालिटी भी आपको काफ़ी ज़्यादा बेस्ट मिल जाती है। मैट ग्रे कलर का आपको यहाँ पे मडगार्ड दिया जाता है। गाड़ी के अंदर आपको फ्रंट में सस्पेंशन जो है वो टेलीस्कोपिक टाइप के सस्पेंशन मिलते हैं जिसके दोनों तरफ आपको रिफ्लेक्टर मिल जाते हैं। गाड़ी का जो फ्रंट टायर है वो आपको अस्सी सौ अठारह का मिलता है जो कि ट्यूबलेस टायर मिलता है 18 इंच के अलॉय व्हील के साथ। इसके अंदर आपको 130 mm के ड्रम ब्रेक भी दिए जाते हैं जो कि फ्रंट में आपको मिलते हैं। गाइज एक चीज में कमेंट करके अपनी राय जरूर दें क्योंकि इस गाड़ी में राइडर फुटरेस्ट जो है वो बिल्कुल भी एडजस्टेबल नहीं है। आपको यहाँ पे फिक्स राइडर फुटरेस्ट दिए जाते हैं। क्या कंपनी को इसको अपग्रेड करना चाहिए या फिर नहीं, कमेंट करके ज़रूर बताएं। और गाड़ी का जो इंजन है वो आपको ब्लैक कलर का मिलता है, चेसी ब्लैक कलर की मिलती है, इंजन पर होंडा की ब्रांडिंग। और इसके इंजन की बात करें तो इसमें आपको 123.94 सीसी का air cooled four stroke two valve BS6 SI engine मिलता है जिसमें पावर मिलती है आपको 7.9 किलोवाट की 7500 आरपीएम पर। टॉर्क मिलता है 11.11 एनएम का 6000 आरपीएम पर। साइड में आपको 125 की स्टिकरिंग प्लस क्रोम का यूज किया है। इसके अंदर आपको नए ग्राफिक्स दिए जाते हैं। थ्री टोन कलर आप साफ साफ देख सकते हो। गाड़ी का जो टैंक है उसके ऊपर होंडा की ब्रांडिंग क्रोम फिनिशिंग के अंदर। इसका जो फ्यूल टैंक है वो आपको मैट ग्रे कलर का मिलता है जिसके ऊपर E20 की स्टिकरिंग मतलब 20% एथेनॉल 80% फ्यूल यूज होगा आपका इस गाड़ी के अंदर। इसका जो पेट्रोल टैंक है वो आपको 10.5 लीटर का यहाँ पे दिया जाता है। गाड़ी के अंदर सबसे मेन चीज होती है कंफर्ट। कंफर्ट कहाँ से मिलता है? उसकी सीट से। अगर सीट अच्छी है, कुशन्स अच्छे हैं सीट में, तो लंबे से लंबा रास्ता छोटा लगने लगता है। तो गाड़ी की जो सीट है वो आपको सात सौ इक्यानवे एम एम की मिलती है और काफ़ी एडजस्टेबल कंफर्टेबल आपको सीट दी जाती है होंडा की तरफ से। पीछे आपको एक ग्रे कलर का यहाँ पे ग्रैबरेल दिया जाता है, सिंगल कलर में सिंगल ग्रैबरेल मिलता है आपको। गाड़ी का जो सीट काउल है उसके ऊपर आपको शाइन की स्टिकरिंग दी जाती है। ग्रे कलर का आपको यहाँ पे काउल मिलता है जिसके ऊपर ग्रे एंड व्हाइट कलर की स्टिकरिंग का यूज किया है। बात करें गाड़ी के रियर सस्पेंशन की तो ब्लैक कलर के आपको हाइड्रोलिक एडजस्टेबल टाइप के सस्पेंशन दिए जाते हैं। इसके पीछे वाले टायर की बात करें तो अस्सी सौ अठारह का ट्यूबलेस टायर दिया जाता है जिसमें 130 mm के ड्रम ब्रेक मिलते हैं।
और 18 इंच के अलॉय व्हील दिए जाते हैं आपको रियर साइड में। इंजन के रिफाइन होने की वजह से इसका जो एग्जॉस्ट साउंड है वो डिफरेंट हो चुका है पहले से ज़्यादा। और गाड़ी के अंदर आपको राइडर फुटरेस्ट एडजस्टेबल नहीं मिलते हैं, पैसेंजर फुटरेस्ट यहाँ पे आपको फोल्डेबल दिए जाते हैं। गाड़ी की जो टेल लाइट है वो आपको हेलोजन बल्ब के साथ दी जाती है, उसके ऊपर होंडा की ब्रांडिंग, नॉन फ्लेक्सिबल इंडिकेटर जो कि हेलोजन बल्ब के साथ मिलते हैं, नंबर प्लेट के लिए जगह मिल जाती है। गाड़ी की दूसरी साइड में आपको सीट काउल पे शाइन की स्टिकरिंग मिल जाती है, नीचे आपको व्हाइट एंड ग्रे कलर की स्ट्रिप टाइप की दी जाती है। यहाँ से आप अपनी सीट को ओपन कर सकते हो। गाड़ी के अंदर आपको लेडी प्लेन के लिए फुटरेस्ट और एक सारी गार्ड दिया जाता है जो कि कंपनी फिटेड आता है। गाड़ी के अंदर आपको चैन कवर जो है वो फुली कवर्ड चैन कवर मिलता है जो कि प्लास्टिक में दिया जाता है, जिसके ऊपर मेंशन हो रखा है कि आप सिंगल या टू पर्सन पे कितनी हवा डलवा सकते हो आगे और पीछे वाले टायर में। यहाँ पे आपको फोल्डेबल फुटरेस्ट मिलते हैं राउंड शेप के अंदर। गाड़ी के अंदर आपको फाइव स्पीड का गियर बॉक्स दिया जाता है। राइडर फुटरेस्ट आपको यहाँ पे फोल्डेबल नहीं मिलते हैं। साइड स्टैंड पे इंजन कट ऑफ का sensor, main stand, side stand दोनों ही दिए जाते हैं। यहाँ पे आपको होंडा की ब्रांडिंग, जिस पे होंडा की ब्रांडिंग है वो आपको प्लास्टिक में दिया गया है। यहाँ पे इंजन कवर जो कि कह सकते हैं इसे। गाड़ी के अंदर आपको सिंगल हॉर्न दिया जाता है जिसका वॉल्यूम आपको ठीक ठाक ही दिया जाता है। इस गाड़ी की जो लेंथ है वो आपको दो हज़ार छियालीस एम एम की मिल जाती है। हाइट आपको एक हज़ार एक सौ सोलह एम एम की दी जाती है। गाड़ी का जो हैंडल बार है वो आपको क्रोम फिनिशिंग के अंदर ही देखने को मिलता है। लेफ्ट साइड में आपको स्विचेस मिलते हैं, पासिंग का स्विच, इंडिकेटर का स्विच और हॉर्न का स्विच। राइट साइड में आपको इंजन किल स्विच और सेल्फ का स्विच दिया जाता है। हैंडल बार के ऊपर आपको होंडा की ब्रांडिंग मिल जाती है और इसके मीटर कंसोल के अंदर कुछ भी बदलाव नहीं किया है, जैसे आपको पहले मिलता था इसका मीटर वैसे ही देखने को मिलता है। इसके अंदर आपको न्यूट्रल की लाइट, चेक इंजन की लाइट, साइड स्टैंड की वार्निंग मिल जाती है, हेडलाइट मिल जाती है आपको, टर्न इंडिकेटर और फ्यूल गेज। तो पहले जैसे ही आपको इसके अंदर ऑप्शन देखने को मिलते हैं। अब बात करते हैं इस गाड़ी के Price की, तो इसका जो एक्स शोरूम Price है वो है अठहत्तर हज़ार छः सौ, जो कि ड्रम वेरिएंट का Price मैं बता रहा हूँ आपको। ऑन रोड Price है इसका तिरानवे हज़ार एक सौ सत्तर रुपये। अगर आप इस गाड़ी को डिस्क वेरिएंट में लेते हो तो डिस्क का एक्स शोरूम Price है बयासी हज़ार छः सौ रुपये। ऑन रोड Price है इस गाड़ी का सत्तानवे हज़ार तीन सौ छिहत्तर रुपये। तो इस गाड़ी का Price वगैरह मैं आपको बता चुका हूँ। गाड़ी से रिलेटेड कोई भी सवाल हो कमेंट करके आप मेरे को पूछ सकते हो, और गाड़ी कैसी लगी आपको कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना, क्योंकि ऐसी वीडियो मैं आपके लिए लाता रहता हूँ। तो गाइज़ लेते हैं अलविदा, मिलते हैं अगली वीडियो में। टेक केयर, जय हिंद।